हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? मैं आपको पहले भी कितनी बार बता चुका हूँ भाई, मैं ऑलवेज़ आपके लिए ऑलवेज़ आपके लिए अवेलेबल हूँ, आपके लिए ऑलवेज़ जॉब के लिए अवेलेबल हूँ, आपकी हंड्रेड परसेंट जॉब की गारंटी देने के लिए मैं अवेलेबल हूँ। जो आपकी कोई गारंटी नहीं देगा वो मैं गारंटी दूंगा। बस मैं आपसे एक चीज़ बोलता हूँ, देखिए मैं जो इतना बोलता हूँ कि आपको पास, आपके पास जो मैं अपडेट लाया करूँ जॉब की, उस पर अप्लाई ज़रूर कर दिया कीजिए। कब कौन सी वैकेंसी हमारी अच्छी बन जाए, कब कौन सी वैकेंसी हमारे काम की बन जाए, ये हमें खुद नहीं पता है, इसीलिए आप अप्लाई ज़रूर कर दिया कीजिए। मैं सिलेक्शन की आपसे ऑलवेज गारंटी ले सकता हूँ। उसके साथ साथ ये अपडेट जो है आपको ऑलवेज मिलती रहेगी। दोस्तों मैंने अभी दो दिन पहले या कल रात को ही एक एल एन टी के रिगार्डिंग वैकेंसी डाली थी, ये एल एन टी की। अब ये एल एन टी की किस पे थी? ये थी Monster dot com, Monster India dot com पे, नौकरी डॉट कॉम की तरह ही है। ये मैंने डाली थी और यहाँ से रिप्लाई आने शुरू हो गए हैं, और जिनका नहीं आया है वो अपनी जंक फाइल देख लीजिएगा। इसका तरीका मैंने पूरा बताया है कैसे अप्लाई करना है। इसमें अपना जिन्होंने मेल कंफर्मेशन नहीं किया है वो मेल कंफर्मेशन ज़रूर कर लें। दोस्तों मेल कंफर्मेशन ज़रूरी है, और जिसने नहीं किया है वो दोबारा साइन अप कर ले, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप इसको देख सकते हैं, एल एन टी का रिप्लाई सबका आ रहा है। इसके साथ साथ आपको ये पिन मैसेज दिख रहा होगा, यहाँ आपको Resume Format, बहुत बंदों का कंफ्यूजन है कि मेरा Resume Format ऐसा होना चाहिए, मेरा एक पेज का होना चाहिए। मैंने एक Resume Format, मतलब ज़्यादा अच्छा नहीं बोल सकता, ज़्यादा बुरा नहीं बोल सकता, बट एक एवरेज स्टूडेंट्स के लिए या फिर एवरेज क्वालिटी के लिए मैंने डाल दिया है। अगर आप बोलेंगे पर्टिकुलर ब्रांच के लिए तो मैं पर्टिकुलर ब्रांच के लिए दो तीन और डाल दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पर, तो आप बता दीजिएगा। इसके साथ साथ आपको क्या मिलेगा, यहाँ आपको आ, इसका Cover Letter भी मिलेगा। Cover Letter क्या होता है, जब भी हम किसी को मेल करते हैं या फिर हम किसी को इंट्रोडक्शन देते हैं, आज के टाइम में रिज्यूम होता है हमारा दो तीन पेज का। अब एक बंदा एक रिज्यूम पढ़ने जाएगा एक हज़ार बंदों के रिज्यूम, तो उसका दिमाग खराब हो जाएगा। तो वो क्या करता है, हेडिंग्स पढ़ता है Cover Letter पे, तो आपकी हेडिंग्स ही मेन होती है। तो that's why मैं इसीलिए बोल रहा हूँ Cover Letter भी देख लीजिए। इवन सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, Cover Letter का भी, टेलीग्राम का भी, और आप फॉलो कर लीजिए, क्योंकि सबसे पहले आपको लेटेस्ट अपडेट यही मिलती है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इसमें सारी बात करने से पहले इसकी वैकेंसी की बात करते हैं कितनी है। जी हाँ, इसकी जो वैकेंसी है वो वन थाउजेंड से ऊपर है, मतलब कितनी, वन थाउजेंड एंड एट्टी वैकेंसी है। ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। टोटल मिला के आप देखेंगे किस किस के लिए है, अनरिजर्व्ड वालों के लिए four hundred six, E W S वालों के लिए one zero three, non creamy layer O B C के लिए टू सेवेंटी एट, और जो एस सी के लिए टू, टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन और एस टी के लिए ट्वेंटी। ये कहाँ आई है? Power Corporation Limited U P P C L के अंदर वैकेंसी आई है, जिसके बारे में अभी किसी को पता नहीं है क्योंकि ये आज ही वैकेंसी आई है। कौन कौन सी ब्रांच एलिजिबल है? जी हाँ, फ्रेशर वाले एलिजिबल है, और ये जो है ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अब आप बोलेंगे ऑल इंडिया वाले अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ, ऑल इंडिया वाले अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है? उपरोक्त रिक्तियों की संख्या आवश्यकता अनुसार घटाने बढ़ाने का अधिकार Uttar Pradesh Power Corporation Limited के पास सुरक्षित है।
ये जो है ये ऑलरेडी बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। इसके साथ साथ आप देखेंगे वेत इसमें सैलरी कितनी रहने वाली है। इसमें सैलरी आपको ने जो देखी है seventy six thousand one hundred rupees जो आपके थंबनेल पे लिखी है, ये गलत नहीं है, इतनी वैकेंसी है, इस, इसमें इतनी सैलरी मिलने वाली है। आपका जो बेसिक रहेगा twenty seven thousand two hundred rupees रहेगा और एट्टी सिक्स थाउजेंड तक फ्लक्चुएट होगा। तो ये वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा अपॉर्चुनिटी आपके लिए होने वाली है। अब इसमें क्या है, क्या क्या अपॉर्चुनिटी चाहिए? भारत का नागरिक हो मतलब ऑल इंडिया एलिजिबल, तिब्बती मतलब तिब्बतियन हो, इसके साथ साथ भारतीय मूल का ऐसा व्यक्ति जिसने भारत की स्थायी निकास की अभिप्राय से पाकिस्तान, म्यांमार, मतलब कोई भी हिंदू हो जो दूसरी कंट्री से आया हो जो, और वो यहाँ रहता हो, उसके पास परमानेंट रेजिडेंस हो, वो यहाँ एलिजिबल है। इसके साथ साथ आ, ये कब से कब तक है, इसकी लास्ट डेट क्या है उसके बारे में भी बात करेंगे, इसमें फीस क्या है उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले ये चरित्र प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र होता है कैरेक्टर सर्टिफिकेट। कैरेक्टर सर्टिफिकेट किससे बनवाना होगा? लोकल पुलिस से बनवाना होगा, जो कि एक एफिडेविट का करके आपको देंगे कि ये बंदे के ऊपर कोई भी क्रिमिनल केस नहीं है। दूसरा है स्वास्थ्य प्रमाण पत्र। स्वास्थ्य प्रमाण होता है आपका health report card. Health report card आपके काम आने वाला है। इसमें क्या होगा कि आपको जो है हेल्थ रिपोर्ट कार्ड आपके अंदर कोई भी ऐसी डिसीज नहीं है जिससे बाद में जो विभाग है उसको प्रॉब्लम हो। इसके साथ साथ वैवाहिक स्थिति, वो जो बंदा हो सेवा में किसी पद पर नियुक्त ऐसे पुरुष अभ्यर्थी पात्र नहीं होंगे जिनकी एक से अधिक जीवित पत्नियां हों। अब जीवित और मृत्यु का तो पता नहीं, बट जो ये फॉर्म सबमिट करेंगे मेरे को नहीं लगता उनकी किसी की शादी भी हुई हो, कोई मैरिड भी हो, तो इसीलिए इसकी ये लाइन की कोई आवश्यकता ही नहीं है। दूसरा क्या है कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार, केंद्र तथा राज्य सरकारों के नियम या निकाय, दोस्तों अगर कोई किसी भी तरीके का फ्रॉड करता है उसको एंड द टाइम डिसमिस कर दिया जाएगा, ये इसमें लिख रखा है। अनिवार्य एंड चयन प्रक्रिया, प्रक्रिया अनिवार्य चयन प्रक्रिया ये इस, इस प्रकार है। टोटल जो है तीस शब्द प्रति मिनट की गति अनिवार्य है। जो टाइपिंग स्पीड है, जो टाइपिंग स्पीड है वो आपकी thirty words per sec per minute, मतलब थर्टी वर्ड्स पर मिनट आपकी होनी चाहिए। कोई बड़ी बात नहीं है। मेरी खुद की स्पीड, मैंने आज तक कभी टाइपराइटर चलाया नहीं, मेरी खुद की स्पीड हंड्रेड से टू हंड्रेड के बीच में है, तो ये नॉर्मल सी बात है, थर्टी तो कोई भी हो जाएगी। इसके साथ साथ आपकी जो है रिटर्न, रिटर्न होगा, रिटर्न क्या होगा, सीबीटी टेस्ट। सीबीटी टेस्ट के प्रथम भाग में लिखित परीक्षा एनआईएलटी के स्तर पर कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित एवं प्रश्न पत्र होगा। ये 50 मार्क्स का होने वाला है। इसके साथ साथ कंप्यूटर ज्ञान के प्रथम परीक्षा में कम से कम 20 अंक का प्राप्त करना अनिवार्य। एलिजिबिलिटी क्या है, इन्होंने एनी ग्रेजुएट मांगा है, एनी ग्रेजुएट। इन्होंने साफ साफ लिखा है भारत के किसी भी विधि द्वारा स्थापित किसी मान्यता प्रताप पर्याप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की उपलब्ध उपाधि अथवा किसी राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समक्ष उपाधि। दोस्तों आपको यहाँ डायरेक्टली एनी ग्रेजुएट वाले एलिजिबल हैं। डेजिग्नेशन इसमें क्या रहने वाली है, डेजिग्नेशन रहने वाली है इसमें एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट। तो आप एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट एलिजिबल हैं तो इसको अप्लाई जरूर कर दीजिएगा।
में ट्वेंटी मार्क्स आपके मैंडेटरी होने ही चाहिए, तभी आप सेकंड पेपर में बैठ पाएंगे। इसके बाद कंप्यूटर ज्ञान में इस प्रथम विभाग के प्राप्त किए गए अंक निर्धारीकरण जोड़े नहीं जाएंगे। तो ये ऐसा कुछ नहीं है, इसका छोड़ दीजिएगा। सामान्य अध्ययन प्रश्नों की संख्या, जो क्वेश्चंस की क्वांटिटी है वो 25, 45 और अधिकतम अंक जो वन मार्क्स पर है। तो उसके साथ साथ जो इसकी टोटल 180 क्वेश्चंस आएंगे और 180 मार्क्स का ही रहने वाला है। और ये 180 मार्क्स किस बेस बेस पे है? सामान्य हिंदी जो आपके इंटर, आपके इंटरमीडिएट में आई है और सामान्य स्तर, तो ये ये नॉर्मल सी चीज़ है। इसके साथ साथ जो थर्ड स्टेज है, थर्ड तृतीय भाग, द्वितीय भाग के लिखित परीक्षा प्राप्त किए गए अंकों की मेरिट के आधार पर हिंदी व अंग्रेजी परीक्षण हेतु अभ्यर्थ किए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या विद्युत सेवा आयोग द्वारा की जाएगी। तो दोस्तों ये जो है ये इनडायरेक्टली पावर डिवीज़न के द्वारा ही आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इसके साथ साथ अभ्यर्थी को हिंदी और अंग्रेजी कंप्यूटर में पाँच मिनट की परीक्षा में प्रतिभाग लेना होगा, जिसके आधार पर टकन गणिति का निर्धारण किया जाएगा। आपको पाँच मिनट के लिए ये जो है आपको एक एग्ज़ाम देना होगा जो लास्ट में आपका सेकंड फेज होने के बाद कंडक्ट होगा। इसके साथ साथ हिंदी ये कृति डे वन में फॉन्ट में भी ली जाएगी, ये फंट में भी है, ये देख सकते हैं आप। इसके साथ साथ अभ्यर्थियों के लिए प्रश्न पत्र और आयु में छूट। दो, दोस्तों ये जो है ये जो एज रिलैक्सेशन है ये एज पर गवर्नमेंट नॉर्म्स है। जैसे एससी और एसटी वालों के लिए पाँच साल का है, ओबीसी और ओबीसी में नॉन क्रीमी लेयर के लिए तीन साल का है। इसके साथ साथ जो ईडब्ल्यूएस वाले होते हैं उनके लिए भी पाँच साल का होता है। तो ये उनके लिए है। और इसके अलावा क्या पॉइंट दिया गया है, आरक्षण, जो आरक्षण किस किस के लिए है। आरक्षण के संबंध में उत्तर प्रदेश शासन द्वारा सभी पर जारी किया कॉरपोरेशन द्वारा अधिकृत। एक चीज़ मैं और बता दूं दोस्तों, आपके काम की चीज़ रहेगी कि अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं, उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, तभी आप किसी रिजर्वेशन के अंडर आएंगे। अगर आप आउट ऑफ यूपी बिलोंग करते हैं तो आप फॉर्म तो भर सकते हैं, बट आप जनरल कैटेगरी में काउंट होंगे, तो आप जनरल कैटेगरी में ही काउंट होंगे अगर आप आउट ऑफ यूपी से फॉर्म भरते हैं तो। अब इसकी इसकी फ़ीस कितनी रहने वाली है, जो जनरल कैंडिडेट के लिए डबल वन एट जीरो और ये आ, मतलब टोटल फीस रहेगी इंक्लूडिंग जीएसटी। ऐसे ही आ, जो है अनुसूचित जाति, मतलब उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जनजाति दोस्तों आ, ये जो है ये एससी और एसटी वालों के लिए eight hundred and twenty six rupees रखी है और जो विकलांग है उनके लिए बारह रुपीज़ फीस रखी है। इसके साथ साथ ये बहुत अच्छा किया है कि इन्होंने बारह रुपये उनके लिए रखी है जो फिजिकली सक्षम नहीं है। इसके साथ साथ कुछ और भी चीज़ें, डायरेक्ट आपको ऑनलाइन ही फॉर्म भरना है। और इसकी स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट क्या रहने वाली है, स्टार्टिंग डेट इसकी है नाइनटीन सिक्स, नाइनटीन एट और इसकी लास्ट डेट है बारह नौ। इसके साथ साथ ऑनलाइन आवेदन जमा करने की, तो ऑनलाइन जो इसकी होने वाली है उन्नीस आठ को ही शुरू होने का और ट्वेल्व बारह को ख़त्म हो जाएगा।
एस बी आई चालान द्वारा। तो इसके जो फीस का क्राइटेरिया है वो चौदह नौ तक भरा जाएगा और परीक्षा जो होगी वो अक्टूबर 2022 में होने वाली है। तो मैं आपसे यही बोलूँगा, अब आप मेरे से पूछेंगे कि आप इसको अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, मैं आपसे बोलूँगा 110% अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि 1000 प्लस वैकेंसी इतनी जल्दी नहीं आती है। तो अगर आई हैं तो उनका फ़ायदा उठाइए, ऐसा अपॉर्चुनिटी बाद में नहीं मिलेगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।